असलाम कुछ दोस्तो आज हम सीखेंगे कि कम्प्यूटर स्क्रीन का स्क्रीन शोट इस तरह से लिया जा सकता है उसके लिए हम तीन तरी के इस्तमाल करेंगे लेकिन उससे पहले अगर आपने मेरे चैनल को अपी तक सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो मेरे चैनल को सब्सक्र करतें ताके आपको मेरी वीडियो बर्वक्त पहुंचती रहें और वीडियो अच्छी लगे तो इसको लाइक करना ना भूलिएगा चलते हैं अपनी वीडियो की तरफ तो सबसे पहले जिसका आप स्क्रीन शोट लेना चाहते हैं उसको ओपन कर लीजिए लाइक मेरे पाद security डेक्स्टॉप ओपन है इसका screenshot लेना चाहता हूँ उसके लिए keyboard प्रिंट इंग का button दिया गया है उसको press कर दी जिए उसके बाद paint tool open कर लीजिए और यहां पर लाके इसको paste कर दी जिए और इसको save कर लीजिए यहां पर भी आप इसको save करना चाहते हैं क्या आप की बोड से विंडो पलस प्रिंट स्क्रीन का बटन प्रेस कीजिए उसके बाद माई कम्प्यूटर पर आ जाईए और पिक्चर्स पर एक फॉल्डर बनाऊगा स्क्रीन शोट का इस पर आ जाईए तो आप देख सकते हैं कि जैसे हमने विंडो और प्रिंट स्क्रीन का बटन प्रेस किया था तो उसने हमारी स्क्रीन को कैप्चर कर लिया था जो कर यहाँ पर आकर सेव हो गया है थर्ड तरीका है कि आप स्नाइफिंग टूल ओपन कर ली दिये यहां पर आकर न्यूगा बटन प्रेस की दिये और जिस भी एरिया का आप स्क्रीन छोट लेना चाहते हैं उसको स्लैक कर लिए साइक में यह एरिया स्लैक करता हूँ और इसको यूँ प्रैक करके छोड़ देता हूँ आप देख सकते हैं यह स्क्रीन शोट के फोल्डर पर हमारा जो स्क्रीन की हमारी जो हम कैप्टर करना चाते थे वह आ गई है थैंक्स पार वाचिंग